दोस्तों, आयुष्मान कार्ड का ऑपरेटर आईडी लेने की प्रक्रिया साल 2024 में काफ़ी बड़ी बदलाव कर दी गई है। अब आयुष्मान कार्ड का ऑपरेटर आईडी लेंगे तो यहाँ पर कुछ डिटेल आपसे मांगी जाएगी जिसमें आपको admin code मांगे जाते हैं। इस video में पूरी जानकारी बताएंगे कि ये जो admin code होता है ये क्या होता है, इससे आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं और किस प्रकार से नए सिरे से आप आयुष्मान कार्ड का ऑपरेटर आईडी के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, जिसकी पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आपको इस video में बताई जाएगी। और खासकर इस video में प्रॉपर हम आपको admin code के बारे में जानकारी देंगे कि ये admin code आपको कैसे प्राप्त होगी। video अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करिएगा और चाहते हैं आगे भी इस प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को आज ही Subscribe Kare ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। आयुष्मान कार्ड से जुड़ा कई सारे video हमने बनाया है कि कैसे आपको आयुष्मान कार्ड बनाना है, मेंबर को कैसे जोड़ना है, उसे डाउनलोड कैसे करेंगे, उसका प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, जिसे देखकर आप पूरी कामों को कर सकते हैं, सीख सकते हैं। फिलहाल स्क्रीन पर चलते हैं, बताते हैं कि कैसे अब नए सिरे से आपको आयुष्मान कार्ड का ऑपरेटर आईडी के लिए अप्लाई करना और कैसे ये admin code आपको प्राप्त होंगे।
दोस्तों, आयुष्मान कार्ड का ऑपरेटर आईडी लेने के लिए आपको आना होगा आयुष्मान कार्ड के ऑफिशियल website पर। इसका डायरेक्ट लिंक हमने video डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, पूरी जानकारी यहाँ पर भी मिल जाएगी। और यहाँ पर ऑफिशियल website का लिंक है और डायरेक्ट ऑपरेटर आईडी का भी रजिस्ट्रेशन करने का लिंक है। आप कहीं भी क्लिक करिएगा तो इस website पर आ जाइएगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक बेनिफिशियरी एक ऑपरेटर का। तो आपको ऑपरेटर आईडी चाहिए तो ऑपरेटर वाले पे आना है और एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है साइन अप का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहला काम करना होगा, आपको अपना आधार नंबर डालना है। एक ऑप्शन वैलिडेट का मिलता है जिस पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर किस माध्यम से केवाईसी करना चाहता है, OTP या फिंगर, उससे चुनेंगे। यहाँ पर कंसेंट देना है और एक ऑप्शन अलाउ का मिलता है जिस पर क्लिक करना, OTP आएगा, OTP को डालेंगे। उसके बाद आपके आधार के अकॉर्डिंग ये पूरी जानकारी आपकी उठा लेती है। आपको बोला गया कि जो ऊपर में एड्रेस दिए गए वही आपका करंट एड्रेस है, तो आप सिंपली इस वाले चेकबॉक्स पर टिक करेंगे। ये भी आपका फिल होगा, अलग अलग है तो आप इसको अनटिक करेंगे और डिटेल आपको भरनी होगी। आपका आधार से ये फोटो लेता है, एक फोटो आपको लाइव कैप्चर तो करने का ऑप्शन नहीं देता, लेकिन आपको एक फ़ोटो आपको अपलोड करना है जो आपका फेस से मैच करना होना चाहिए, उसको आपको डालना है। अपना ईमेल आईडी डालना है और ईमेल आईडी को वेरीफाई करना है और मोबाइल नंबर को डालिएगा, उससे भी वेरीफाई करिएगा। इस दोनों पर OTP जाएगा, OTP को डाल दीजिएगा। OTP डालते ही आपको एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा ऐड रोल डिटेल। यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण जानकारी और यहीं पर आपको प्रॉब्लम होती है उसकी कंप्लीट समाधान भी आपको हम बताने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए पेरेंट एंट्री में आपको बताना होगा कि आप किस स्टेट के कैंडिडेट है और चाहते हैं इसके लिए ऑपरेटर आईडी लेना। तो देखिए हर स्टेट का नाम इसमें मिलता है। आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर ऑप्शन मिलता है एस एच ए और अलग अलग स्टेट का नाम मिलता है। आप जिस भी स्टेट से होंगे एस एच ए वाला जो ऑप्शन मिलेगा और आपका स्टेट का नाम मिलेगा, उस ऑप्शन को ही आपको टिक करना है। अब यहाँ पर देखिए एंट्री टाइप आपको पूछी गई है, तो आपको किस टाइप का काम करना है, तो आप आयुष्मान कार्ड अगर किसी को बनाते हैं तो कार्ड क्रिएशन एजेंसी के थ्रू वो आता है, तो आपको ये फर्स्ट ऑप्शन चुनना है। अब यहाँ पर एंट्री नेम में आपको बताना है कि ये जो आपको ऑपरेटर चाहिए, आईडी चाहिए, वो किस प्रकार से आप लेना चाहते हैं। ये आईडी ऐसा नहीं कि सिर्फ C S C V L E को मिल रहा है, बहुत सारे लोगों को मिल रहा है, जो एन एम है, आशा है, ए डब्ल्यू डब्ल्यू वाले हैं, उसके अलावा C S C V L E है, ग्राम सेवक है, उनको भी दिया जा रहा है, यू टी आई के थ्रू भी मिल रहा है। तो अब आपको बताना होगा कि किस माध्यम से चाहिए। जैसे मान लीजिए कोई आशा है, वो चाहते हैं ऑपरेटर आईडी लेना, तो आप आशा को चुन सकते हैं। अब यूजर रोल पूछा जाता है, वही अगर आप C S C V L E है, सी एस सी को चुनेंगे तो आपको सी एस सी I D मांगा जाएगा, बस यही है। बाकी कोई भी ऑप्शन आप चुनते हैं, जैसे ग्राम सेवक है तो आपको वही आई नहीं मांगा जाएगा, ठीक है। बस आपको ये इतना चुनना है। अगर सी एस सी है तो आपको आईडी सी एस सी आईडी देना है। यहाँ पर यूजर रोल में हमेशा कोई भी ऑप्शन यहाँ से चुनते हैं एंट्री नेम में, तो आपको ऑपरेटर ही चुनना है, क्योंकि एडमिन आप हो नहीं सकते हैं। आपको एक ऑपरेटर बनाया जा रहा है कि आप बना सकते हैं कार्ड, तो ऑपरेटर को चुनिएगा। और यहाँ पर एप्लीकेशन वाला में बी आई एस का ही ऑप्शन मिलेगा, उससे चुनिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण जो होता है वो admin code होता है। तो ये admin code कैसे मिलेगा तो समझिए। तो अगर आप सी एस सी से अप्लाई करते हैं तो सी एस सी के जो डी एम होते हैं, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर बनाए गए होते हैं, उनसे आपको कांटेक्ट करना होगा। उसकी कांटेक्ट डिटेल कहाँ से मिलेगी, तो इस वेबसाइट पर हमने आपको लिंक दे दिया है, डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करेंगे, आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। वही बात करें कोई अन्य कैंडिडेट है, जैसे मान लीजिए कोई आशा वाली कैंडिडेट है या कोई ग्राम सेवक है, तो आपको अपने ऑफिस में कांटेक्ट करना होगा। ऑफिस से आपको ये जो है एडमिन आईडी मिलेगी। अब सीएससी वाले कैसे निकालेंगे, तो हमने बताया कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजर का कांटेक्ट डिटेल निकालने की लिंक दिया है, उस पर आप क्लिक करिए। आपको अपना स्टेट यहाँ से चुनना है। अब यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट चुनना है कि किस डिस्ट्रिक्ट का आपको जो है ये कोड चाहिए और किस डिस्ट्रिक्ट के आपको डीएम से कांटेक्ट करना है। उसे डालने के बाद आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके डिस्ट्रिक्ट के लिए जो भी व्यक्ति जो है डीएम के तौर पर अलॉट किए गए होंगे, उनका नाम देखने को मिलेगा, उनका मोबाइल नंबर और उनका ईमेल आईडी देखने को मिलेगा। आपको सबसे पहला काम करना है कि इनके मोबाइल नंबर से आपको कांटेक्ट करना है। बहुत सारे हो सकते हैं डीएम जो होंगे, उनका अगर नंबर ना लगे तो आपको इस नंबर पर आपको व्हाट्सअप करना है और उनको ये जानकारी बतानी है कि जब हम ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं ऑपरेटर आईडी के लिए तो वहाँ पर हमसे admin code मांगे जा रहे हैं। जैसे आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं, ये मोबाइल नंबर का आप लास्ट डिजिट और शुरू का दो डिजिट देखिए, हमने अपने डीएम से कांटेक्ट किया, उनको कॉल किया, उन्होंने कॉल भी रिसीव किया और उनको हमने बताया कि जब हम ऑपरेटर आईडी के लिए अप्लाई करते तो अब admin code हमसे मांगा जा रहा है, तो वहां पर हम क्या डालें। तो उन्होंने बताया कि आप हमें स्क्रीनशॉट शेयर करिए और आप किस लिंक से अप्लाई कर रहे हैं उस लिंक को भी हमें भेजिए। तो देख पाएंगे ये नंबर आपको सेम देखने को मिलेगा, शुरू का और लास्ट का डिजिट। यहाँ पर हमने उनको एक लिंक भेजा, जिस लिंक से अप्लाई करना हमने आपको बताया कि उससे अप्लाई किया जाता, तो उनके द्वारा बोला गया कि स्क्रीनशॉट भी आप शेयर करिए, कहाँ पर क्या मांगा जा रहा है। तो हमने स्क्रीनशॉट भी भेजा, तो उनके द्वारा बताया गया है कि आप जो है जो अप्लाई कर रहे हैं वहाँ से, आप वहाँ से अप्लाई अभी मत कीजिए, मैं आपको एक लिंक भेज रहा हूँ। उन्होंने एक गूगल ड्राइव का लिंक भेजा, बोला गया कि इस लिंक से आप फॉर्म को भरिए। इन्होंने यहाँ पर भी देख पाएंगे, इस लिंक को फिल कर दीजिए। हमने उसको फिल कर दिया और सबमिट कर कर उनको स्क्रीनशॉट भेजा और बोला कि सर हमने सबमिट कर दिया। फिर उनके द्वारा बोला गया कि ओके वेट कीजिए, अब ऊपर से ये अप्रूव होता है, इसमें आपको समय वही 10 से 15 दिन लग जाएगा आपकी आईडी को अप्रूव करने में। आप अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर को डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे भी आपको डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होंगे सीएससी के, वो आपको admin code आपको उपलब्ध भी करा सकते हैं। तो जो admin code अगर वो आपको उपलब्ध करवा देते हैं, उस admin code को यहाँ पर आप डालकर ऐड कर कर आप डायरेक्ट सबमिट कर दीजिएगा, इसके आगे कोई प्रोसेस नहीं है। सबमिट करने के बाद आपका अप्रूवल के लिए चला जाता है। अगर admin code आपको नहीं मिलता तो उनके द्वारा जरूर एक लिंक मिल जाएगा गूगल ड्राइव का, उससे आपको भर देना है, जिसमें एक बेसिक जानकारी होगी, जिसमें आपको C S C I D दे देना है, अपना ईमेल आईडी देना है, अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर, आपका एज कितना है वी का वो बता दीजिएगा, जेंडर बताएंगे, अपना नाम बताएंगे, स्टेट कोड अलग अलग हो सकता है, आप अपना स्टेट कोड यहाँ पर देखिएगा उसे चयन कर कर। बाकी यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ बताना है, आपकी जो प्रेजेंट एड्रेस होगी, आधार वाला एड्रेस होगा, आधार नंबर होगा, डिस्ट्रिक्ट होगा, उससे डालकर आपको सबमिट कर देना है। फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा और उधर से आपका आईडी अप्रूव्ड हो जाएगा। इस माध्यम से अब आपको ऑपरेटर आईडी मिलने वाला है। इन बातों को ध्यान रखिएगा। बहुत सारे अभी फ्रॉड हो रहे हैं, हम हमने देखा है यूट्यूब पे काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो आपको बताते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर कि मैं आपको admin code दिला दूंगा। उनसे जब भी आप कांटेक्ट करते हैं फिर वो आपके साथ पैसा का डिमांड करते हैं, पैसा देते हैं, कोई गलत admin code आपको दे देते हैं जिसको डालकर आप सबमिट तो कर देते हैं लेकिन आपका अप्रूव नहीं होगी। ये बिल्कुल जेन्युइन और सही तरीका था। इसी तरीका से अगर आपको admin code मिलना होगा तो आपको सीएससी के जो डीएम है वो आपको उपलब्ध करवा देंगे, या आप किसी अन्य विभाग से अप्लाई करते हैं, जैसे आशा वाले हो सकते हैं, आप ग्राम सेवक वाले हो सकते हैं, तो आपको आपके विभाग से ही ये admin code मिलेगा। उनके द्वारा ये भी बताया गया कि admin code ये मुख्य रूप से लाने का मुख्य मकसद ये है कि ऑनलाइन अगर पोर्टल लाइव सबके लिए कर दिया जाता है तो सभी लोग अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पर पहचानना मुश्किल हो जाता है कि कौन लोग किस प्रकार काम करते हैं। अब इस प्रकार दे दिया गया है तो यहाँ पर शॉर्ट लिस्टेड ऐसे किया जाएगा कि मान लीजिए अगर कोई सी एस सी अप्लाई कर रहा है, वो अपने सी एस सी I D को सिर्फ अप्रूव करवा कर रखे हुआ, उससे कोई काम नहीं कर रहा, तो उन लोगों को ऑपरेटर आईडी नहीं दिया जाएगा। ऑपरेटर आईडी उन्हीं को मिलेगा जो लोग काम करना चाहते हैं, जो किसी का कार्ड बना बनाना चाहते हैं उन्हीं लोगों का ये अप्रूव होगा, इसलिए ये admin code लगा दिया गया है। बिना आपको डीएम से कांटेक्ट किए अब आपका फॉर्म नहीं भरेगा, या तो उनके द्वारा ये कोड दे दिया जाएगा या आपको हमने बताया कि आपको, आपको गूगल फॉर्म उनके द्वारा लिंक मिलेगा, उससे सबमिट कर दीजिएगा, आपको ये जो सीएससी का ऑपरेटर आईडी है इजीली मिल जाएगा, कहीं भी आपको उतना परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। और गलत लोगों से बचिएगा, अन्यथा आपका पैसा भी फंस जाएगा। कभी-कभी ये भी होता है कि उनके नंबर पर कॉल नहीं लगता है, व्हाट्सअप अगर मान लीजिए नहीं चल पा रहा, आप मैंने मैसेज किया सीन नहीं किया, तो यहाँ पर ईमेल आप कर दीजिए, ईमेल को कॉपी कर लीजिए, टू वाला में जो ईमेल आईडी आपने कॉपी किया है उसे आप पेस्ट कर दीजिए, सब्जेक्ट में आप लिख दीजिए सीएससी admin code, बाकी यहाँ पर आपको अपना नाम बता देना है, अपना जो एड्रेस है वो बताएंगे, अपना सीएससी आईडी यहाँ पर लिख दीजिएगा और यहाँ पर विस्तार पूर्वक आप बता दीजिएगा कि हमें जो है admin code की आवश्यकता है, क्योंकि हम सीएससी ऑपरेटर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पर admin code मांग रहे हैं। और उसका स्क्रीनशॉट भी जरूर अटैच कर दीजिएगा। यहाँ से जाइएगा, अटैच वाले पर क्लिक कर लीजिएगा, जो भी आपका स्क्रीनशॉट होगा उसे यहाँ से डालकर ओपन कर दीजिएगा, ये यहाँ पर अपलोड हो जाएगा और यहाँ से सेंड कर दीजिएगा। इस प्रकार आप अपने डीएम से जो है कांटेक्ट इजीली कर सकते हैं और वहीं से आपको रिप्लाई आएगा और आपको ये सीएससी का अगर कोड मिलना होगा आपकी पूरी डिटेल वेरीफाई करने के बाद तो वो आपको ज़रूर दे देंगे या कोई लिंक आपको ज़रूर उपलब्ध करा देंगे जिससे आपको इजीली जो है सीएससी का आयुष्मान ऑपरेटर आईडी जो है आपको मिल जाएगा।
दोस्तों अभी आपने देखा, हमने आपको पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया कि किस प्रकार से आपको admin code मिल सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये पूरी जानकारी मिल चुकी होगी और ये किनको मिलेगा उसके बारे में भी हमने बात किया। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए और चाहते हैं आगे भी इस प्रकार की अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आयुष्मान कार्ड में अगर आपके पास आईडी नहीं है तो कैसे बनानी है उस पर भी हमने डिटेल वीडियो बना दिया है, यहाँ पर वीडियो मिलेगा उसे देखकर आप सीख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।